जय गुमातागी जय बारत मातागी आप सब कैसे हैं उमेद करता हूं कि मा भगवती क्रपाश आप लोग बहुत अच्छे होंगे आज का हमारे दोस्तों विश्य रहेगा डिप्रेशन यह डिप्रेशन किन कार्णों से होता है क्यों होता है इस कहराई में जाने से पहले यदि आप हमारी इस वीडियो को कहीं पर भी इसमें किसी भी सोसल प्रेटपॉर्म पर देख रहे हैं तो उसके लिए आपको पूरे वीडियो देखने के लिए हमारे यूटूब चैनल जोतिसादना के इंदर पर जाना होगा चैनल को के बिटित्यों कारण भले ही कोई ना कोई हूता है लेकिन जो डिप्रैसंड की ग्रहय स्थितिओं में क्या कारण होते हैं वज़े तो इसकी हजार होती हैं दोस्तों है हमारे घर की स्थितिया बेस में बड़ा माईने रखती हैं, घर में रखेवी प्रोडेक्ट भी बड़ा माईने रखते हैं, और भी उककरन, बेजली उककरन, पौदे, इन सब पर फिर कभी चर्चा करेंगे, तो आज की चर्चा का जो मुख्य विशे रहेगा, वो रहेगा चंदर मा को लेगे, क्यों की जो मन है, हमारा अक्सर ऐसे स्थितियों में भ्रमित की स्थिति को पैदा कर देता है, जिसे हम एकी विशे पर अत्यदिक मात्रा में सोचने लग जाते हैं, क्यों होता है, किसलिए होता है, इन सब बातों का चंदर मां पर, चंदर मां का हमारी कुंडली में बड़ा एहम लगता है, एक तो कुंडली में यदि विश्योग हो, विश्योकर्थ है कि यदि चंदर मां के साथ सनी कुंडली में कहीं पर विपस्तित हो जाए, तो दोस्तों ये बड़ा घातक सिद होता है, जिसे इनसान की कुंडली में चंदर मां के साथ सनी बैठ जाता है, वो इनसान कंग लिए अपने दुनिया बना बैठता है हुं कि असी प्रस्तितियों को दूर कर पाना बड़ा ही मुसकिल होता है उसको संझा पाना बड़ा मुस्किल होता खास कर तो परिवार के लिए क्योंकि कालपनीक के दुनिया का कालपनीक दुनिया है कलपना जो जब मांचिक기는 प्रमी Fith की है और यह इंसान के लिए कहीं बार जो इतने घातक सिदोती है कि इंसान को यह सुसाइड तक के प्वेंट पर ले जाती है क्योंकि जब आप खुद के स्वयम के गल्पना की दुनिया बना लेते हैं और उस दुनिया में आप खुद के ही सल्हाकार स्वयम बन जाते हैं, जज, वकिल, मुजरीम और सल्हाकार भी स्वयम ही बन जाते हैं, तो समस्या का सलुशन आपके लिए निकाल पाना बड़ा ही मुस्किल होता है, तो ऐसे इंसान अख्रक्या कर बैठते हैं, डिप्रेशन में क्योंकि जब चारू रास्ते बंद हो जाते तो वो लोग सुसाइड की तरफ जाने का प्रियास करते हैं चंद्रमा और शनी का अमेल जो होता है विश्योग के स्थिति को पैदा कर देता है ये किसी के साथ भी रिष्टे जो है ठीक नहीं रह पाते हैं वो चाहे मा है चाहे वो पिता है चाहे वो पत्नी है चाहे बच्चे है सबी के साथ ऐसा इंसान दिष्टे बिगाड़ कर बैठ जाता है क्योंकि वो इंसान किसी की सुनता नहीं है तो दोस्तों इसमें क्रोध की जो सीवास्तितिय बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है एस इंसानों का जो क्रोध है ना इतना जदा बढ़ जाता है कि वो अपनी बात का सपस्टी करण ही नहीं होने ज belong जेते हैं यदि परिवार में उसकी गल्तियों को रख कर उस पर यदि चर्चा भी की जाती है तो क्रोध उस इंसान का इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि उस बात की गहराई तक तो जाने ही किसी को नहीं देता है ये समस्या जो होती है ये ज़्यादा तरकुंडलियों में देखे जाती है क्योंकि चंद्रमा जो है धाई दिन के बाद अपने स्थान को बदल देता है तो धाई दिन के बाद जो है स्थान बदलने का कारण क्या है कि चंद्रमा का सनी के साथ बहुत जल्दी मेल होगा जितना जल्दी सनी के साथ चंद्रमा का मेल होगा उतना ही जल्दी ये स्थिति कुंडलियों में अर्थात जिस दिन सनी चंद्रमा के साथ होगा उस दिन जो है ये योग जरूर बनेगा अब इस योग के निवारनों के उपर तो हम बाद में बाद करेंगे आज जो है हम इसी विशय पर और ज़्यादा गहराई में जाने का प्रियास करेंगे तो डिप्रेशन से बचने के लिए इंसान को क्या करना चाहिए चंद्रमा को जितना ज़्यादा आप प्रभावित करेंगे प्रभावित किस परकार से कि आपकी जो स्तितियां हैं आप वातावरन कैसा रखते हैं आप परिवार का वातावरन कैसा बनाते हैं महुल कैसा बनाते हैं वो आपके चंदरमा पर बड़ा प्रभाव डालता है आप पानी का प्रियोग कितना करते हैं और पानी का प्रियोग तो नहीं करते हैं जिस घर में चंद्रमा ज्यादा प्रभाव डालता है दुस्प्रभाव चंद्रमा के उस घर में ज्यादा देखने को मलते हैं जिस घर में पानी की बरबादी ज्यादा होती है अर्थात पानी जिस घर में ज्यादा बरबाद होता है वहां प्रचंद्रमा के दूश्प्रभाव ज़्यादा देखने को मलते हैं या दूद का बार-बार जो है घर में गरम करते समय गैस के उपर रखे हुए बरतन से दूद गरम करते समय बार-बार दूद का निकलना ये भी कई ना कई हमारे डिप्रेशन का कारण बनता है तो दोस्तों इन सब स्थितियों का हमें बड़ा ध्यान रखना चाहिए ज़िए हम डिप्रेशन से बचना चाहते हैं और खासकर उन परसनों से भी दूर रहना चाहिए जिन के कारण हमारा डिप्रेशन बढ़ता है रिष्टा भले ही कोई हो उस इंसान से बातचीत कम करें क्योंकि आपका चंद्रमा आपकी कुंडली में यदि द्वादस भाव में पस्तित है अथा चंद्रमा वरिष्चिक राशी का यदि सत्रू राशी का चंद्रमा है तो आपके सामने ज्यादतर प्रस्तितियां वही उत्पन होगी जो आपको डिप्रेशन देंगी और रात को जगाएंगी अर्थात ऐसे स्तितियां का इंबाल जो है सिर में अत्याधिक दर्द भी बड़ा देती है क्योंकि सोचना कालपन एक दुनिया का एक हिस्सा बन जाता है वो इंसान जो है सोचता आत्याधिक है जो खुद की एक दुनिया बना बैठता है उस कलपना की दुनिया में उस इंसान को सब कुछ सही अपने अनुशार लगता है वो इंसान चाहा कर भी गलत को गलत नहीं कह सकता है चाहा कर भी वो गलत को गलत इसलिए नहीं कह सकता या तो उसकी कुंडली में विश्ययोग है या फिर चंद्रमा द्वादस भाव में है या भे विश्चिकर्थाज सब्तुरुराश्चिका चंद्रमा उपस्तित है तो इसमें सबसे ज़्यादा तो बहतर क्या रहता है दोस्तों कि जब इस तरह की स्थितियां बन जाती है इस तरह की जो गटनाई ज़्यादतर जीवन में जब देखने को मिल जाएं कि आप किसी बात पर किसी विशय पर या आप बार बार एकी बात पर आपका माइंड बार बार जा रहा है आप उसी विशय पर बार सोच रहे हैं बार बार उसी पर बाते कर रहे हैं या आपके परिवार का कोई ऐसा सदसे हो सकता है तो तुरंट उसकी किसे अच्छी विशे सग्यासे आप उसकी कुंडले का विसलेशन करवाएं और जो कारण क्या है उस कारण को जानने का प्रियास करें ऐसे इंसानों को दूर के समझ आऊँगा मैं सब्दों के लिए ऐसे इंसानों के लिए आप लोग उनसे दूरी नय बनाएं क्योंकि वही दूरी कल उनकी मिर्टू का कारण भी बन सकती है वही नफरत वही अलर्जी कल उनके लिए उनका जीवन द्यागने का कारण भी बन सकती है तो दोस्तो ऐसी स्तिती में ऐसे इंसान यदि आप के इर्थ गिर्द है या स्वेम भी यदि आप इस तरह की स्तितियों से प्रभावित हैं तो आप समस्या तक जाईएगा समाधान तक कौशने का प्रियास मत करिएगा क्योंकि समस्या में जानने का प्रियास पर्थम बनता है समाधान तो उसे रपी की लगता है कि जब इस तरह की स्थित्या बनती है कि हम लोग जीवन का आंत कर लेते हैं वहीं शायद समाधान है क्योंकि चंदरमा का ऐसा पर दोस्तों यह समश्या को जानिएगा पर किसी अच्छे विशेश अग्या से इसका समाधान भी जानने का प्रियास कीजिएगा रात्री में दूद ना पीजिएगा और दोस्तों यदि आप चंद्रमा को मजबूत करना चाहते हैं अंत में आपको एक सुन्दर से आई को पाई बताना चाहूंगा कि आप जब डिप्रेशन की दुनिया में आप चले जाते हैं अध्य दिक मात्रा में आप सोचना शुरू कर देते हैं तुसरा पर्थम आप अपने खाने का त्रिका बदलिएगा खाना जो है ज्यादा रात्री में नहें खाएं अर्था संद्या के समय आसपास ही या पहले या फिर संद्या के बाद में भोजन करिएगा और समय पर सोने का प्रियास करिएगा अलागि आपको नहीं आएगी परंतो आप प्रियास जिरूर करिएगा और परियास क्या है दोस्तों कोई मेडिसन नहीं है कोई द्वाई नहीं है उसका सबसे अच्छा उपाई क्या है कि जब आप खाना खा लेते हैं तो आधा से पुनगंटा भ्रह्मन कीजिएगा और अपने बिस्तर पर जाकर गायत्री मंतर का उचारण करिएगा जी हाँ गायत तो रात्री में नेंड भी अच्छी आएगी और चंद्रमा का दुस्ष प्रभाव भी आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि रात्री में यदि आप ज्यादा जागते हैं तो वो चंद्रमा पर प्रभाव चंद्रमा पर छोड़िए आप सभी ग्रहों पर आपका जो है रात में जागना प्रभाव ज़्यादा डालता है राहू को मजबूत कर देता है केतो को मजबूत कर देता है सनी को मजबूत कर देता है मजबूत विस अच्छे कारियों में नहीं गलत संगती की तरफ जाने में आपको जो है ज़्यादा स्टोंग बनाएगे धरम के रास्त में जागना श्रोप नहीं बनने देगा और पानी का कम से कम आप घर में बेश्टिज होने दीजिएगा यदि कोई टुंटी में पानी टपकता है तो तुरंत आप उस टुंटी को बंद करने का रस्ता निकालिएगा मिस्त्री को बुला कि उसे ठीक करवाईएगा और यदि द साथ उपस्तित रहिएगा क्योंकि आपका दूद का निकलना पानी का टपकना और रात्री में आता है दिख जागना कहीं ना कहीं आपके चंद्रमा पर दुश प्रभाव डालता है ग्रहन के स्तिति चंद्रमा पर बना देता है और चंद्रमा हमारे मन का कारक है मन का मालिक जब कम जोर बढ़ जाता है था दूए धहामें होता है तो दोस्कों स्थित्य के बड़ी घंपीर बन जाती है कार्य में मन नहीं लगता है खाने को मन नहीं करता है पीने को मन नहीं करता है पीना वो नहीं पीना जो हमारे जीवन के लिए जो हमारे सरीर के लिए तैदिक जरूरी होता है हम उन चीजों का प्रियोग सही से नहीं कर पाते हैं और एक बड़ी अच्छी बात इसमें हो रहे हैं जिसका चंदरमा प्रभावित होता है चंदरमा इस तरह की स्थिति में होगा तो कहीं ना कह उस बच्चे की मां अस्वस्थ होगी सारिक मानसिक हर प्रकार से हो सकता है सरीर में कोई नुक्ष मिले हो सकता है उनके जो सोचने की सक्ति जादा बढ़ गई हूँ एक चंद्र मां का हमारी कुणली में दोस्तो प्रभावित होना वो किवल हमारे तक ही सिमित नहीं रहता है हमारे तक ही सिमित नहीं रहता है ये हर किसी पर प्रभाव डालता है पूरे परिवार पर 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 प्रभाव डालता है उन मां तो दोस्तो हमारे जीवन का बच्चे के सवरूप को देखकर ही मा को पता चल जाता है कि मेरा बच्चा किस परेशानी में है और जिस मा का बच्चा परेशानी में ठीक से खा नहीं पाता है ठीक से दोस्तों उठ नहीं पाता है क्योंकि जब रात्री में अर्ट्यदिक मात्रा में जागेंगे तो श्रीर व जिसका अच्छा नहीं होगा उसकी मां को कही ना कहीं किसी ना किसी विशयम में कही ना कहीं प्रेशाने जरूर होगे ब smiles 20 यादा जानकार्य यदि दोस्तों आप चाहते हैं आप हमारे यूटुब चैनल पर कॉमेंट में आप जरूर बताईएगा आप कोई अमारी जानकारी कैसी लगी है और यदि आप अपनी कुंड़ी का ज्यान प्राप करना चाहते हैं तो आप अमारे वट्सप पर दिये गए नंबर पर भी आप ये जानकारी कुंड़ी की आप डाल सकते हैं और जैसे हमें समय की उपस्तिती भगवान कराएगा वैसे ह हम आपको आपकी जानकारी क्से वाकिब करवाएंगे और आप हमारी चैनल से चुड़े रहेगा दोस्तों यदि आप भी कोई ऐसा विशे जानते हैं आप शेयर करना चाहते हैं तो कोमेंट में आप उस विशे को हमें सेयर कीजिएगा तो हम उस विशे पर एक वीडियो जर परियास करें कि हर इंसान आज परियास करता है दूरे ज्यान के साथ वह वहां तक नहीं बढ़ पाता है और सभी तक के सुंदर जानकारिया आप अपने सल्सकिर्टी से जुड़ी हम लोग बताएं और एक अच्छा जीवन बैतित करें क्योंकि परिवार के साथ को साल जीना ये हर कोई चारता है परतुपस्तितिया जो है आज इंसान को उस महोल में नहीं रहने देती जिन महोलों में हम लोग रहना चाते जीना चाते हैं ग्रहों का प्रभाव कुछ होता है ज्यादा हम लोग अपनी सोच से बिगाड बैठते हैं जीवन की प्रतिक्रिया वह उत्मा जानकरियां हैं जो आपको हम आगे दीरे-दीरे शेर करेंगे कोई दोस्तों एकी दिन में सब कुछ संभव नहीं है और फिर जो है ये कुंडलियों का जो है मिलने चुलने का प्रोसेस पर बड़ा चलता रहता है और इसमें से इतना टाइम निकाल पाना आप लोगों के साथ करना ग्यान केवल पुस्तको का मैंने आप लोगों से शेर नहीं किया है एक गली मेरा एक्सपिरेंस है मैं बहुत लोगों से मिला हूँ आप लोगों के रपा से और कई नई विशह पर आप से फिर मुलाकात होगी और अब दोस्तों जल्दी जल्दी मुलाकात होगी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से करिएगा पाकंड से और अरंद विश्वास से निकालने में हमारे देश्वास्चियों को आप मेरी मलत जरूर कीजिएगा फिर मलते हैं जै गोमातागी जै भारतमातागी तब तक के लिए खुश रहिए आबाद रहिए और प्रभु की सरण में रहिए जै अमातागी